नमस्कार मैं बिझ्डी तो आज अपने कीचन में अप लोगों को ठेकुवा बना करके दिखाने वाले हुए थेकुआ जिसे हमने पकवान कहते हैं तो हम लोग ठेकुआ कहते हैं लेकिन आप लोग देखेंगे तो आप लोग बताईएगा कमेंट वरती आप लोग इसको क्या क चीज को तो फिर उसके लिए कि हम क्या कि यह हैं गट्था तो पकवान के लिए यहाँ पर हम आठा लिए हुए हैं दोगो से थोड़ा सा कम है 13 किल्व से उपर है इसके लिए चिनी हम लेंगे तो कितना आटा रहता है उसके आधा चीनी लिया जाता है यानि हम लिए दो केजी आटा लिया है तो उसके आधा एक केजी चीनी लेंगे और जो ज्यादा मिठा खाता है उतना लेता है जो कम मिठा खाता है वो उससे थोड़ा सा कम लेगा चीनी तो यहां पर चीनी है तो चीनी को करेंगे चीन को पानी में हम डालेंगे कि पहले चीनी को घूलना चाहिए पानी में बढ़िया से घूल जाएगा फिरा तांग उथेंगे तो इसमें मीठा सोडा एक चमस्त से थूड़ा सा कम डालेंगे जिसे कहवा सोडा हम लोग कहते हैं अब इसमें हम क्या करेंगे मोयन के लिए टेल डालेंगे अब इसको हम हाथ से इसको बस लेंगे बढ़िया से मोयन को अब इसकते हैं हो गया है अब इसको हम इसके गुठेंगे बात है कि इसमें जो चीनी है उसको बढ़िया से मिलाना है इसका एक तरीका और है जल्दी मिलाने के लिए थोड़ा सा इसको गरम कर देंगे तो चीनी को जितना मिला लिए है उतना परहने देंगे क्योंकि पूरा नहीं मिलता है जैसे जैसे हम इसको गुठेंगे वह अपना चीनी इसमें पिगलते जाएगा अब इसको आटा के जैसे गुठेंगे मुलायम एक दाम मुलायम रहता है तो बढ़िया फूलता है यह रहां तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी हाथ में लेकरके जैसे आटा गुठा जाता है वह इसे गुठेंगे यहां तक गुठ लिये हैं अब बहुत देत अब यह है कि इसमें थोड़ा और सा नाई खुचता है तो हम तो अपने तरप से बहुत कर लिये हैं लेकिन इसको अब हम खुचदर के लिए रख देते हैं कि रखने के बाद भी जो भी बचा पुचा रहाएगा वो इसमें फू फूल जाएगा तो हम तो श्रकाम करने जा रहा है उसके बचाएंगे इसको हम यह घंटा का बात भी बना सकते हैं यह साम में बना सकते हैं जब हम को समय मिलेगा तो बनाएंगे त्फिर आप लोगों को दिखाएंगे तो दोस्तों अभी छे बज गया है, 6 बजने जारहा है, आए है बनाने के लिए एजे ठेकवा का जहां आता, हमुद्ध करका रखे थे, फूल भी गया है, इसको हम उठेंगे और लेकिन उठो भी गया है, और पहले ही बनाने वाले थे, लेकिन ये ठुरा खराब हुगया तो छोड़ दिये तो अभी आए हुए है किच्छन में, विरब पनातो के भी खा रहे है आपको भात में हम तेल लगाएंगे बीना तेल लगाएं काम नहीं होगा तेल लगा करके और यह सांच है हाथ के उपर हम तेल लगाएंगे फूरा फिर इसका छोटी छोटी लोई लेकर के हम बनाएंगे जिस तरह से रोटी के लोई लेकर बनाए जाता है उसी तरह से इसका छोटा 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 लडू जीसे लोई लेंगे आइस को हाथ के सहारे ऐसे बढ़ा करेंगे ठोब करके इस तरीका से हम ठेकवा को ठोकेंगे क्योंकि हाथ के तरहती से ठोका जाता है तो बढ़िया बराबर से ठोकाएंगे इतना सारा ठेकवा को हम ठोक लिए हैं इसमें तेपर लगा करके लख लेंगे क्योंकि निदाल के पैसी मेरे ठाएगा कि जो तेल एक्टरा राता है उस ठोक लेता है तेल को पुरा गरम होने देंगे उसके बाद ही डालेंगे इसमें अराम से इसको दानना होगा कि बहुत तेल इसमें छलकता है अभी छलका है यहाँ पे स्थार सांकाम कर दिया कि जदात तेल गारम होगा यहाँ छोड़ा सतेरी करेंगे फीर से इसमें मोयन और मीठा सोड़ा जो डाला गया है इससे पुरा खसता हुआ है फिर चुला को तेज कर देंगे जोकि चुला तेज रहता है तभी तेल पुरा गरम होना चाहिए तभी जाके बढ़ियां फूलता है फिर थोड़ा सत चुला को तेज करेंगे अब इसी तरीका से सभी जितना भी है उतना कोह बना लेंगे दोस्तों तो मेरा ठेकवा पुरा बन गया है यह यह लाव्त घानी इसमें हलका है प्रास सफच है यक दोस्तों अब आप लोग बनाएं और हमें कमेट द्वार बताएं कि किसका चैसा बना है और खाने में कईसा लग रहा है एक बार हमको बताएंगे आप लोग तो फिर हमको लगेगा यहार्ग लोग भी ऐसा बनाते हैं फिर आप लोग को हम स्वार्फ करके दिखा रहे हैं तो दोस्तों यह रहा मेरा ठेकुआ अब ठेकुआ का है या पकवान का है तो अब आप लोग बताएं कैसा बना हुआ है क्योंकि हमको तो बहुत सुन्दर दिख रहा है तो प्लीज अगर आप लोग अच्छा लगे तो हमें लाइक कमेंट शेयर जरूर करें बेल आइकन को दबाएं जिससे दुसरा नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँच जाए तब अधा दूसरा वीडियो के लिए अपने इंतिजार करें तब तक के लिए थैंक यूँ